A very good morning to all of you. स्वागत करता हूं आपका अपना यूट्यूब चैनल मैथ अड्डा सारण में। तो चलिए फिर मैं हाजिर हो गया एक नया सेशन लेके। बिहार कर्मचारी चयन आयोग जो दी Plateform का जो बुक है इसमें 20 सेट है, इसका समान अध्ययन का सेट नंबर 3 आप सभी के सामने लेके हाजिर हो गया हूं। अगर आपने सेट 2 तक नहीं देखा है तो आप जाके देख सकते हैं। और मैंने इसका प्लेलिस्ट जो है बना दिया है B S S C G K plus G S के नाम से प्लेलिस्ट बना दिया है, आप वहां से जाके दो सेट देख सकते हैं। तो चलिए, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि हम कोई भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप सभी को मिलता रहे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के क्लास को शुरू करते हैं। चलिए तो आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं Plateform बुक का जो कंटेंट होता है काफ़ी अच्छा होता है, ठीक है। तो आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं कि आईसीसी महिला विश्व कप 2022 की मेजबानी किस देश ने की है। तो आईसीसी महिला विश्व कप का जो मेजबानी किया है ये न्यूजीलैंड ने किया है, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना हुई है, तो विश्व ये जो है एनटीपीसी में भी पूछा गया प्रश्न है ये कि विश्व व्यापार संगठन की जो स्थापना जो हुई है ये 1901 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को हुई है, 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को हुई है, तो ऑप्शन सी जो है ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। डब्ल्यूटीओ का यानी कि विश्व व्यापार संगठन का अगर मुख्यालय की बात की जाए तो ये जिनेवा में है और डब्ल्यूटीओ में एक सौ चौंसठ सदस्य शामिल हैं और एक सौ चौंसठवां देश की बात की जाए तो ये जो है अफगानिस्तान है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि रिक्टर रिएक्टर मापने पैमाने से मापा जाता है, तो रिक्टर पैमाने से भूकंप की तीव्रता मापी जाती है, तो ऑप्शन बी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व एड्स दिवस हर प्रतिवर्ष 1 दिसंबर को मनाया जाता है, तो ऑप्शन बी जो है ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। विश्व एड्स दिवस प्रतिवर्ष 1 दिसंबर को मनाया जाता है। और विश्व टीका दिवस की बात की जाए तो हर वर्ष 28 मई को मनाया जाता है। चलिए, नाइटिंगल ऑफ इंडिया के नाम से जानी जाती है, तो नाइटिंगल ऑफ इंडिया के नाम से सरोजनी नायडू को जाना जाता है, तो ऑप्शन सी आपको राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, बिशप किस खेल से संबंधित है? तो बिशप जो है ये आपका शतरंज खेल से संबंधित है, तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। वीडियो अगर आप सभी को अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अगला प्रश्न, भारत की अर्थव्यवस्था को सबसे अच्छे ढंग से किन शब्दों में व्यक्त किया जा सकता है? तो किन शब्दों में व्यक्त किया जा सकता है? तो मिश्रित अर्थव्यवस्था के रूप में, तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा आपका यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, देश का पहला गैंडा संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र कहाँ खोला गया है? तो ये आपको पटना में खोला गया है, तो ऑप्शन सी आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, थोड़ा सा इसको और ऊपर ले लेते हैं। यस, कि भारत रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाला प्रथम भारतीय कौन है? तो भारत रत्न प्राप्त करने वाला प्रथम भारतीय की बात की जाए तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को भारत रत्न पहली बार दिया गया था। तो ऑप्शन बी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, भारत में मुद्रास्फीति को मापा जाता है। तो भारत में मुद्रास्फीति को थोक मूल्य सूचकांक के द्वारा मापा जाता है। तो ऑप्शन ए आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि माप तौल की व्यवस्था किसके शासनकाल में लागू हुई? तो माप तौल की व्यवस्था अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में लागू हुई थी। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन है? तो सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह जो है ये बृहस्पति है। तो ऑप्शन सी जो है आपके राइट आंसर हो जाएगा। वर्तमान में उपग्रहों की सर्वाधिक संख्या की बात की जाए तो बयासी शनि ग्रह के हैं। ठीक है, सबसे छोटा ग्रह बुध होता है और बुध और शुक्र का कोई उपग्रह नहीं होता है। भारतीय अर्थव्यवस्था है, भारतीय अर्थव्यवस्था ये विकासोन्मुख है। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि किस व्यक्ति ने प्रथम बार कार्यकारी प्रधानमंत्री के रूप में पदभार संभाला था? ये गुलजारी लाल नंदा जो थे, ये पहली बार पंडित जवाहरलाल नेहरू के मृत्यु के बाद 27 मई 1964 को कार्यकारी प्रधानमंत्री का पदभार संभाला था। और ये लाल बहादुर शास्त्री के मृत्यु 11 जनवरी उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी के बाद पुनः गुलजारी लाल नंदा को कार्यकारी प्रधानमंत्री का पद भी धारण किया गया था। तो ये गुलजारी लाल नंदा इन्हें दो बार कार्यकारी में बनाया गया था। नेक्स्ट, संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ का संबंध किससे है? तो संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ का जो संबंध है ये संविधान संशोधन प्रक्रिया से है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, आपका यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न कि राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति दोनों पदों की रिक्तता की स्थिति में कौन राष्ट्रपति का पद संभालता है? तो सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश जो होता है ये संभालता है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए, भारत का राष्ट्रध्वज कब स्वीकार किया गया था? तो भारत का राष्ट्रध्वज 22 जुलाई 1947 को स्वीकार किया गया था। तो ऑप्शन बी यहाँ पे क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। सत्यमेव जयते किस रूप में प्रचलित है? तो सत्यमेव जयते राष्ट्रगान के रूप में, राष्ट्रगीत के रूप में, राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में या इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से किसी के रूप में ये आपका ये नहीं है, आ, क्या नाम है, प्रचलित नहीं है। सत्यमेव जयते जो है ये मुंड मुंडकोपनिषद से लिया गया है। ठीक है, और सत्यमेव जयते जो है ये भारत का राष्ट्रीय क्या है, वाक्य है, यानी कि शब्द है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है कि भारत में टेलीविज़न की शुरुआत कब हुई थी? तो भारत में टेलीविज़न की शुरुआत उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में हुआ था। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। और भारत में टेलीविज़न का प्रसारण की शुरुआत की जाए तो ये 15 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ से शुरू हुआ था। नेक्स्ट, भारत की प्रमुख आर्थिक समस्याएं क्या हैं? तो भारत की मुख्य आर्थिक समस्याएं गरीबी और बेकारी है। क्या है? गरीबी और बेकारी है। तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं कि इंडिया विंस फ्रीडम के लेखक कौन हैं? तो इंडिया विंस फ्रीडम के लेखक जो हैं ये अबुल कलाम आज़ाद हैं। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। एशिया की सबसे लंबी नदी कौन सा है? तो एशिया की सबसे लंबी नदी की बात की जाए तो यांग टिसियांग जो है ये एशिया की सबसे लंबी नदी है। तो ऑप्शन सी जो है ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। यांग टिक्सियांग जो नदी तिब्बत का पठार से निकलकर चीन सागर में क्या करती है, गिरती है। इसकी टोटल लंबाई की बात की जाए तो पाँच हज़ार सात सौ संतानवे किलोमीटर है। और यांग टिक्सियांग चीन की सबसे बड़ी नदी भी है। ये कहाँ की, चीन, नाम से ही समझ में आ जाता है कि ये चीन की है, ठीक है, चीन की ये सबसे लंबी नदी है। अब विश्व की सबसे लंबी नदी की बात की जाए तो विश्व की सबसे लंबी नदी नील नदी है, जिसका लंबाई छः हज़ार छः सौ नब्बे किलोमीटर है। चलिए आगे बढ़ते हैं कि निम्न में कौन ठंडी जलधारा है? ठंडी जलधारा कौन है? तो लेब्राडोर जो है ये ठंडी जलधारा है। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। अंटार्कटिक अटलांटिक महासागर की ठंडी जलधाराएं हैं लेब्राडोर की जलधारा, ठीक है। भारत की प्रथम महिला राजदूत कौन थी? तो भारत की पहला महिला राजदूत की बात की जाए तो श्रीमती विजया लक्ष्मी पंडित जी थी। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। और संयुक्त राष्ट्र महासभा की पहली महिला अध्यक्ष भी श्रीमती विजया लक्ष्मी पंडित ही थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि भारतीय संघ के दक्षिणतम बिंदु तथा भारतीय मुख्य भूमि के दक्षिणी छोर में कितने अक्षांश का अंतर है? तो ये आपका दो डिग्री अक्षांश का अंतर है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। <clears throat> नेक्स्ट, चलिए अगला प्रश्न है कि लक्षद्वीप समूह में कौन सा द्वीप शामिल नहीं है? तो लक्षद्वीप समूह में मरकत द्वीप जो है, मरकत द्वीप जो है ये शामिल नहीं है। मरकत द्वीप अंडमान द्वीप समूह के उत्तर में स्थित कोको द्वीप है, जिसे मरकत द्वीप कहा जाता है। तो यहाँ ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, कांग्रेस के किस अधिवेशन में हिंदी को सर्वप्रथम राष्ट्रभाषा के रूप में प्रस्तुत किया गया था? तो ये जो बेलगांव का 1924 अधिवेशन में सर्वप्रथम राष्ट्रभाषा का हिंदी प्रस्तुत किया गया था, बेलगांव 1924। तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। गांधी जी एकमात्र अधिवेशन जो था बेलगांव में कांग्रेस की अध्यक्षता गांधी जी ने किया था। नेक्स्ट, और ये क्वेश्चन जो था कि गांधी जी ने अपना कांग्रेस के पहला अध्यक्ष कब किया था, कहाँ किया था, ये एनटीपीसी में पूछा गया है। चंद्रगुप्त मौर्य और सेल्यूकस निकेटर के बीच युद्ध कब लड़ा गया था? तो इनके बीच युद्ध जो था 305 ईस्वी पूर्व में लड़ा गया था। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए, सिकंदर के मृत्यु के बाद सेल्यूकस निकेटर ने राज पर अधिकार कर लिया और भारत पर स्वाभाविक अपना राज मानता था। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है कि कपास की खेती से संबंधित कौन सा विकल्प सत्य नहीं है? इसकी खेती के लिए वर्षा 80 सेंटीमीटर आवश्यक है, तापमान 45 से 55 आवश्यक है, डिग्री आवश्यक है, गहरी व मध्यम काली मिट्टी इसकी उपज के लिए आवश्यक है, या इंदौर टू सुजाता व मालवी कपास की किस्में हैं। सत्य नहीं है तो तापमान 45 से 55 डिग्री इसके लिए आवश्यक नहीं है, तो यही क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। कपास की खेती के लिए आवश्यक तापमान की बात की जाए तो 21 डिग्री सेल्सियस से लेके 30 डिग्री सेल्सियस तक ही होना चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि नागोजी ओकोंजो इवेला किस वैश्विक संस्था की पहली महिला महानिदेशक बनी है? तो ये विश्व व्यापार संगठन की, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अमोघ वर्ष प्रथम किस वंश का शासक था? तो अमोघ वर्ष प्रथम ये आपका मौर्य वंश का शासक, सॉरी, अमोघ वर्ष प्रथम राष्ट्रकूट वंश का शासक था। किसका? राष्ट्रकूट वंश का शासक था। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। अमोघ वर्ष 1814 से लेके 78 ईस्वी तक राष्ट्रकूट वंश के शांति काल के महानतम शासक था। चलिए अगला प्रश्न है कि मोहम्मद गौरी ने किस युद्ध में पृथ्वीराज चौहान को हराया था? तो मोहम्मद गौरी ने तराइन का द्वितीय युद्ध में पृथ्वीराज चौहान को हराया था। तो ऑप्शन बी जो है ये आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तराइन का प्रथम युद्ध जो हुआ था उन्नीस सौ ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज से हुआ था। तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में हुआ था और मोहम्मद गौरी को ग्यारह सौ अठहत्तर ईस्वी में चालुक्य वंश के मूलराज टू ने पराजित किया था गुजरात का। अकबर ने पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में कालिंजर पर विजय प्राप्त की थी। उस समय वहाँ का शासक कौन था? तो वहाँ का शासक कौन था? तो राज तो वहाँ का शासक कौन था? तो रामचंद्र जो था, कालिंजर के शासक रामचंद्र थे। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। जब जब अकबर ने विजय प्राप्त किया पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में, कालिंजर के शासक रामचंद्र थे उस वक्त। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति के प्रशासनिक शक्तियों में शामिल नहीं है? राष्ट्रपति के प्रशासनिक शक्तियों में शामिल कौन नहीं है? तो लोकसभा का जो विघटन होता है ये आपका शामिल नहीं होता है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन ऐसे उपराष्ट्रपति हैं जो निर्विरोध नहीं चुने गए हैं? तो आर वेंकट वेंकटरमन जो है ये नहीं चुने गए हैं, तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, आप, आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये भारत के आर भारत के राष्ट्रपति निर्वाचित हुए थे, ठीक है। चलिए, किस संविधान संशोधन के द्वारा लोकसभा तथा विधानसभा की सदस्य संख्या को 2026 ईस्वी तक अपरिवर्तनीय कर दिया गया है? तो ये आपका चौरासीवां संविधान संशोधन 2001 के द्वारा लोकसभा तथा विधानसभा के सदस्य की संख्या को 2026 तक अपरिवर्तनीय कर दिया गया है। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा चौरासीवां संविधान संशोधन जो 2001 में हुआ था। कांग्रेस धराशायी होने के लिए लड़खड़ा रही है। भारत में जब तक हूँ तब तक मेरी एक बड़ी महत्वाकांक्षा यह है कि मैं उसके शांतिपूर्ण निधन में सहायता दूँ। यह कथन किसका है? तो यह कथन लॉर्ड कर्जन का है। लॉर्ड कर्जन ने कहा था कि कांग्रेस धराशायी होने के लिए लड़खड़ा रही है। भारत में मैं जब तक हूँ तब तक मेरी एक बड़ी महत्वाकांक्षा यह है कि मैं उसके शांतिपूर्ण निधन में सहायता दूं। यह कथन लॉर्ड कर्जन गरम एवं नरम दल के बीच विवाद होने के संदर्भ में कहा था। तो ऑप्शन बी जो है ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। ए प्रॉमिस लैंड पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये बराक ओबामा है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। बांग्लादेश की सीमा को कौन सा भारतीय राज्य छूता नहीं है? तो बांग्लादेश की सीमा को ये नागालैंड जो है, नागालैंड नहीं छूता है, तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं कि किस वास्तुकला का पालन शैली अयोध्या के राम मंदिर के निर्माण में किया जाएगा? तो नागर शैली का, तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। राजतरंगिणी नामक ग्रंथ का फारसी में अनुवाद किसने किया था? तो फारसी में अनुवाद मौलाना सौरी ने किया था, तो ऑप्शन सी यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि उन्नीसवें गोल्डन ग्लोबल पुरस्कार 2022 में निम्नलिखित में से किस फिल्म ने सर्वोत्तम मोशन पिक्चर ड्रामा पुरस्कार जीता है? तो ये the power of the dog ने जीता है, तो ऑप्शन डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, क्रांतिकारी संगठन हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के संस्थापक कौन थे? तो ये सचिंद्र नाथ सन्याल थे, तो ऑप्शन बी जो है ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, देश की प्रथम स्वाक बोलती फिल्म आलम आरा के निर्देशक निम्नलिखित में से कौन थे? ये आर्देशिर ईरानी थे, तो ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि कालाहारी मरुस्थल क्षेत्र में पाई जाने वाले जनजाति कौन होते हैं? तो ये बुशमैन जनजाति होते हैं, तो ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार में किस वर्ष पहली बार दूरदर्शन का केंद्र स्थापित किया गया था? तो बिहार में दूरदर्शन का केंद्र जो है 1978 ईस्वी में स्थापित किया गया था और मुजफ्फरपुर में 1978 ईस्वी में रेडियो स्टेशन बनाया गया था। तो ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए, बिहार के किस नेता ने महात्मा गांधी के साथ किसान आंदोलन का नेतृत्व किया था? तो बिहार के राजकुमार शुक्ल जो थे, तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? आपका राइट आंसर हो जाएगा। राजकुमार शुक्ल ने महात्मा गांधी के साथ किसान आंदोलन का नेतृत्व किया था। चलिए अगला प्रश्न, नालंदा बौद्ध विश्वविद्यालय को किसने ध्वस्त किया? तो नालंदा बौद्ध विश्वविद्यालय को बख्तियार खिलजी ने ध्वस्त किया था। तो ऑप्शन डी जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि कौन सा देश 2022 में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कॉप सत्ताईस की मेजबानी करेगा? तो ये मिस्र करेगा। तो क्या हो जाएगा? आपका डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। Next, T twenty international cricket में पाकिस्तान के किस खिलाड़ी ने विराट कोहली का रिकॉर्ड तोड़कर सबसे कम पारियों में 2500 रन बनाने का रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है? तो ये बाबर आजम। तो ऑप्शन सी क्या हो जाएगा? आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, जब हम जल के नीचे सुराही भरने के लिए रखते हैं तो जैसे जैसे सुराही भरती जाती है वैसे वैसे हम विशेष प्रकार की ध्वनि सुनाई देती है। इसका कारण क्या होता है? तो इसका कारण अनुनाद होता है। अनुनाद के कारण जैसे जैसे सुराही भरती जाती है वैसे वैसे हमें विशेष प्रकार की ध्वनि सुनाई देती है। अनुनाद जो है आवर्ती आवृत्ति पर निर्भर करता है। तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, मनुष्य को सबसे अधिक जरूरत होती है, तो मनुष्य को सबसे अधिक जरूरत किसकी होती है? तो प्रोटीन की होती है। तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अमीनो अम्ल सबसे महत्वपूर्ण प्रोटीन है। चलिए, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक एसिड है। क्या है? एस्कॉर्बिक एसिड है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, जस्तीकरण में किस धातु का प्रयोग होता है? तो जस्तीकरण में जिंक का प्रयोग होता है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, मनुष्य के शरीर में अधिकांश भोजन कहाँ पचता है? तो मनुष्य के शरीर में अधिकांश भोजन जो है ये छोटी आंत में पचता है, पचता है। तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसमें विटामिन ए बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है? तो विटामिन ए जो है सबसे अधिक मात्रा गाजर में पाया जाता है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, रेडियो सक्रियता के वर्ग विस्थापन का नियम का प्रतिपादन किया था, तो ये किसने किया था? तो रेडियो सक्रियता के वर्ग विस्थापन का नियम फजन और सोडी ने किया था। किसने? फजन तथा सोडी ने। तो ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऊर्जा का मात्रक क्या होता है? तो ऊर्जा का मात्रक जूल होता है। तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं कि रक्त संचरण संबंधी रक्त संचरण संबंधी खोज किसने किया था? तो विलियम हार्वे ने। तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। स्टीम इंजन के आविष्कारक कौन थे? तो स्टीम इंजन के आविष्कारक जेम्स वॉट थे। तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि कार्बोहाइड्रेट का कौन सा प्रकार हमारे भोजन का मुख्य घटक है? तो कार्बोहाइड्रेट का।
कार्बोहाइड्रेट का कौन सा प्रकार भोजन का मुख्य घटक है? तो ये आपका स्टार्च है, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। किस रक्त समूह में व्यक्तियों को सार्वभौमिक दाता यानी यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है? तो जिसका ब्लड ग्रुप ओ पॉजिटिव या ओ ग्रुप होता है वही डोनर होता है, तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अवशोषित भोज्य पदार्थ को प्रोटोप्लाज्म में बदलने की प्रक्रिया क्या कहलाता है? तो इसे एसिमिलेशन कहा जाता है, तो ऑप्शन ए जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। अल्टीमीटर से क्या नापते हैं? अल्टीमीटर से, अल्टीमीटर से भूतल से ऊंचाई मापा जाता है, भूतल से ऊंचाई मापा जाता है, तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा आयन कार्बन परमाणु के सम इलेक्ट्रॉनिक हैं? तो कार्बन इलेक्ट्रॉनिक के सम, तो एन प्लस आयन जो होते हैं ये कार्बन परमाणु के सम इलेक्ट्रॉनिक होते हैं, तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, किसी वस्तु के सभी स्थितियों के लिए कौन आभासी व सीधा प्रतिबिंब बनाता है? तो बी हम कह सकते हैं उत्तल लेंस और अवतल लेंस जो है ये आपका दोनों, तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि अमोनियम कि अमोनियम क्लोराइड तथा शुष्क बुझे हुए चूने को मिश्रण को गर्म करने पर क्या प्राप्त होता है? तो गर्म करने पर अमोनिया प्राप्त होगा, तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, थोड़ा सा इसको कि उसमें विकिरण तथा प्रकाश में अंतर से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कह रहा है कि प्रकाश की अपेक्षा उसमें विकिरण की तरंगदैर्ध्य बहुत कम होती है, उसमें विकिरण कम ताप पर जबकि प्रकाश अधिक ताप पर निकलता है, उसमें विकिरण तथा प्रकाश दोनों अदृश्य होते हैं या उसमें विकिरण तथा प्रकाश दोनों की तरंगदैर्ध्य एक समान होती है। तो हम कह सकते हैं कि उसमें विकिरण कम ताप पर जबकि प्रकाश अधिक ताप पर निकलता है और उसमें विकिरण तथा प्रकाश दोनों अदृश्य होते हैं, तो ऑप्शन ए यानी कि दो और तीन दोनों सही हो जाएंगे। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं कि सेल्सियस, फ़ारेनहाइट तथा रोमन पैमाने पर ताप में से निम्नलिखित संबंध क्या होता है? तो सी बटा सौ बराबर एफ माइनस बत्तीस बटा एक सौ अस्सी बराबर आर बटा एक सौ अस्सी होता है, यही इक्वेशन होता है। कभी कभी ये इक्वेशन डायरेक्ट इसी तरीके से पूछ लिया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं कि निम्नलिखित में से किस हार्मोन की रासायनिक प्रकृति स्टेरॉयड होती है? तो स्टेरॉयड किसका होता है? तो ये कॉर्टिसोल का होता है, तो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखते हैं कि दाब तथा वेग की बीमाएं क्रमशः क्या होती हैं? तो दाब तथा आवेग की जो बीमाएं होती हैं, दाब बराबर क्या होता है? प्रेशर बराबर होता है फोर्स बट्टे में एरिया, यानी इसका ऊपर फोर्स का हो जाता है M L T minus two और एरिया का होता है एल स्क्वायर, यानी कि ऊपर जाएगा तो ये क्या हो जाएगा M L T minus one, M L T minus one हो जाएगा। तो M L T minus one किसमें है? तो हम देख सकते हैं एम एल, ये ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, ऊपर जाएगा तो आपका हो जाएगा M L minus one, M L minus one और टी माइनस टू। तो ऑप्शन ए में है तो आगे बढ़ने की हमको ज़रूरत नहीं है, ऑप्शन ए ही को टिक कर देंगे। निम्नलिखित में से कौन सिलेंट्रेट समुदाय के अंतर्गत आता है? तो ये जेलीफिश जो होता है ये आपका सिलेंट्रेट समुदाय के अंतर्गत आता है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। सार्कोप्लाज्म क्या है? तो सार्कोप्लाज्म की बात की जाए तो सार्कोप्लाज्म एक रेखित मांसपेशी की अर्ध तरल इंटर इंटरफाइब्रिलर पदार्थ होता है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। उपास्थिति होता है, उपास्थिति क्या होता है? तो उपास्थिति सघन तरल ऊतक होता है। क्या होता है? सघन तरल ऊतक होता है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। और अंतिम, रासायनिक तुल्यांक डब्ल्यू तथा विद्युत रासायनिक तुल्यांक जेड के पदों में फैराडे का नियतांक क्या होगा? तो हम कह सकते हैं कि रासायनिक तुल्यांक डब्ल्यू तथा विद्युत रासायनिक तुल्यांक जेड में पद फैराडे का नियतांक क्या हो जाएगा? एफ बराबर होता है डब्ल्यू बट्टा में जेड। एक फैराडे कांस्टेंट होता है छियानवे हज़ार पाँच सौ कूलाम के लिए, तो यहाँ ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं ऐसे ही वीडियो लेके आपके सामने हाजिर होता रहूँगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।